Hello friends, मैं हूं दीप सात्रा एंड आप देख रहे हो Onlyfordesigns। तो आज दिखाएंगे कैसे आप लॉग डब्ल्यू पी एडमिन पे आ, अगर कोई वेबसाइट का WordPress Website का डब्ल्यू पी एडमिन पे recaptcha कैसे लगाएंगे, recaptcha कैसे लगाएंगे वही दिखाएंगे। गूगल recaptcha बोलिए या कोई भी recaptcha कैसे लगाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करने से पहले फिर से बोल बोल रहा हूँ, मेरा चैनल का व्यू रेट कम हो रहा है, सब्सक्राइब भी बहुत कम हो रहा है, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मैं बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए नया सा नया टॉपिक बना रहा हूँ, बहुत इजी तरीके से बना रहा हूँ कि आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आए। तो प्लीज़ मोटिवेट कीजिए। मोटिवेट करने के लिए आप लोगों को सब्सक्राइब करना पड़ेगा मेरे चैनल को एंड अच्छा अच्छा कमेंट करना पड़ेगा। तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है और मेरा कमेंट सेक्शन का अगर कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करो, मेरा कमेंट सेक्शन में हम तुरंत रिप्लाई देते हैं, ठीक है। तो please please like share and subscribe करना मत भूलिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट करने से पहले और फिर एक चीज़ बोल रहा हूँ कि लास्ट दिन एक मैंने वीडियो अपलोड किया था कि कैसे एच टी एम एल वेबसाइट को एकदम फास्ट से कैसे हम WordPress में कन्वर्ट करेंगे। एकदम फास्ट से है, आ, एकदम अच्छा क्वालिटी का वीडियो है। आ, एक एच टी एम एल को कैसे P H P H T M L extension को कैसे पी एच पी एक्सटेंशन में कन्वर्ट किया, उसके बाद कैसे लिंक किया, आ, कैसे WordPress इंस्टॉल किया, सब कुछ है ये वाला वीडियो में। इसका लिंक हम आई बटन में दे देंगे, प्लीज़ एक बार जाके चेक कर लीजिएगा, बहुत काम का है। कैसे web H T M L website को WordPress में कन्वर्ट करे, आ, हिंदी में है, तो प्लीज़ चेक कर लीजिएगा इस, इस वीडियो को, हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे एंड I बटन में भी दे देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मुझे एक लाइव साइट चाहिए, तो एक मेरा साइट है, लाइव साइट है द नेक्स्ट वेब बोल के। तो ये जो साइट है इसका जो बैकएंड है, बैकएंड मेरे पास इंस्टॉल किया हुआ है, लॉगिन है डब्ल्यू पी एडमिन। तो एक बार लॉग आउट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे कोई recaptcha नहीं है, तो यहाँ पे एक recaptcha आ जाएगा। जब भी हम लॉगिन करना चाहेंगे यहाँ पे एक recaptcha आ जाएगा। तो recaptcha के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे एक प्लगइन चाहिए। तो हम जाएंगे plugins, then add new and यहाँ पे लिखेंगे recaptcha, तो captcha देंगे एंड तो यहाँ पे देखिए फास्ट एक आ रहा है, बहुत सारा एडवांस नो कैप्चर, no captcha and individual captcha version two and version three. तो इसका बहुत इंस्टॉलेशन है, बहुत सारा है इंस्टॉलेशन है। Two months ago last update है एंड बहुत अच्छा रिव्यू है इसका। तो प्लीज़ चलिए, तो प्लीज़ चलते हैं, इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, एक्टिव कर देंगे। तो इसको इंस्टॉल करते हैं, recaptcha इंस्टॉल हो गया, अभी एक्टिव। ओके, तो ये एक्टिव हो गया। तो अभी देखिए साइड में जो बार है इसके अंदर सेटिंग, सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे आ गया कैप्चर बोल के, advance no captcha and individual captcha बोल के, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे साइट की एंड सीक्रेट की मांग रहा है यहाँ से दो तो, ठीक है। तो हमको ये इम्पोर्टेंट, बहुत इम्पोर्टेंट है, ये दो तो हमें चाहिए। तो ये कहाँ से लेंगे, जो गूगल बोल के यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज आ जाएगा। यहाँ पे क्या होता है, आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जो लाइव साइट के लिए, जो साइट में आपको लगाना है उस साइट के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो मेरे पास पहले से मैं एक बार इंस्टॉल किए थे, इसलिए मेरा यहाँ पे ईमेल शो कर रहा है एंड यहाँ पे ये आ, साइट की एंड सीक्रेट की दिया है। तो चलिए फिर से हम एक बार कर लेते हैं। लेवल यहाँ पे एग्जाम्पल दे रहा है, तो मेरा जो साइट का नाम है, साइट का नाम देंगे, ओके, आ, इसको हटा देंगे, just dot com and version two या version three, I am not a robot, check कर लिया, ठीक है। देन डोमेन नेम देना पड़ेगा, डोमेन नेम मेरा यही है, एक को ऐड कर लिया एंड दूसरा ऐड करेंगे डब्ल्यू पी एडमिन के लिए, स्लैश पी एडमिन, ठीक है, इसको भी ऐड कर लेंगे। तो ये मेरा ऐड हो गया, दो तो ऐड हो गया। देन मेरा ईमेल आईडी ऑलरेडी एडेड है, हम यहाँ पे करेंगे accept the reCAPTCHA terms and service, accept कर लिया एंड सबमिट। तो यहाँ पे डोमेन नेम थोड़ा गलत बोल रहा है, ठीक है, आ, हाँ डोमेन नेम गलत बोल रहा है तो हम को कॉपी करेंगे, पेस्ट पेस्ट कर देंगे एंड यहाँ पे सबमिट। तो यहाँ पे भी गलत बोल रहा है। देन अभी क्या करेंगे, मेरा यहाँ पे जस्ट यही रखेंगे, द नेक्स्ट वेब्स बोल के जो मेरा डोमेन नेम है वही रखेंगे एंड देन सबमिट कर देंगे, ठीक है।
सबमिट देखिए हो गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक the site key and the secret key दो तो आ गया। तो हम इन दोनों को कॉपी करेंगे एंड साइट की पे paste and secret key copy and यहाँ पे पेस्ट, कंट्रोल we paste, ठीक है, ये भी ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कहाँ कहाँ registration form, login form, multi user sign up form, lost password form, सब बहुत सारा है। हम जस्ट लॉगिन फॉर्म पे क्लिक करके रखें, चेक, चेक करके रखें, ठीक है। देन यहाँ पे सेव। आप चाहिए तो बहुत सारा है, अभी यहाँ पे कर, कर सकते हैं अपनी मर्जी से। तो हम इतना कर लिए। तो अभी क्या करेंगे, जस्ट हम लॉग आउट कर देंगे, लॉग आउट। तो यहाँ पे आ रहा है your the site owner individual site key, invalid domain for site key. तो डोमेन के लिए साइट की गलत बोल रहा है, तो मुझे तो अभी एक डोमेन मुझे यहाँ पे देना पड़ेगा, डोमेन का प्रॉब्लम हो रहा था। तो डोमेन क्या देंगे, जो मेरा नाम है यहाँ पे द डॉट कॉम से यहाँ पे जाएंगे, पेस्ट एंड जस्ट यहाँ पे ही देंगे डोमेन नेम, ठीक है। एंड यहाँ पे ईमेल मेरा पहले से दिया हुआ है, क्योंकि एक बार मैंने कर चुका था इसलिए ईमेल दिया हुआ है। एंड दोनों check and then submit save. तो देखिए मेरा हो गया अभी। एंड इसको हम अभी क्या करेंगे, लॉग आउट कर देंगे। तो हम लॉग आउट कर रहे हैं अभी। तो देखिए यहाँ पे आ गया, ठीक है। हम थिंक भी मेरा जो एडमिन का ये दे दिया, पासवर्ड दे दिया, यहाँ पे मांग रहा है I am not a robot, तो चेक एंड किया, देन लॉगिन। तो देखिए कितना आसान तरीके से एक हम recaptcha लगा दिए। तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, comment कीजिए एंड शेयर कीजिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो, कोई भी डाउट हो तो मुझसे comment में पूछिए, हम रिप्लाई देंगे। एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत आसान तरीके से आपको दिखा दिए कैसे लॉगिन, लॉगिन पेज में W P admin login page पे कैसे हमने recaptcha लगाया। एंड नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे कैसे कॉन्टैक्ट फॉर्म में recaptcha लगाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।